हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में बाज सीरीज़ की अगली कॉमिक्स Baaz Ki Lalkaar Baaz Ki Lalkaar, लेखक लेखक परशुराम शर्मा, चित्रांकन विकास पंकज, संपादन प्रमिला जैन। बाज ओवरकोट, फ्लैट और काला चश्मा पहने हाईवे पर बढ़ रहा था। पता नहीं चीफ को क्या सनक सवार हुई जो मुझे बाज से सेठ बना दिया। पचास किलोमीटर बाद मेरी मंजिल आ जाएगी। मैं तो एक्शन की दुनिया का आदमी हूँ, अब यहाँ सेठ बनकर, अब अगर हम सेठ धनवान बन ही गए हैं तो दौलत दोनों हाथों से लुटानी चाहिए। जामनगर के पहले पेट्रोल पंप पर बाज ने गाड़ी रोकी। टंकी फुल हो गई। बिल कितना? <clears throat> टंकी फुल कर दो प्यारे। बिल कितना? तीन सौ रुपया सर। ये लो तीन सौ रुपये बिल के और एक हज़ार तुम्हारी टिप के। कमाल का सन की सेठ है, एक हज़ार रुपये टिप। तभी पेट्रोल पंप पर एक जीप रुकी। अरे बाप रे, नोट छिपा लूँ नहीं तो ये लोग छीन लेंगे। लाओ बे आज का रंगा टैक्स। लो जी आज की कमाई का आधा। पेट्रोल पंप के मालिक ने रंगा टैक्स अदा किया। क्यों बे, तू क्या छिपा रहा था? क, कुछ नहीं कुछ नहीं। साले नोट छिपाता है, चोरी किया क्या? कहाँ से आए ये रुपये? सेठ ने टिप दिया जी। जीप वाले सर्विसमैन के नोट छीन कर चलते बने। साला कोई सेठ भी क्या इतनी रकम टिप देगा? उग्रवादी रंगा का ये आतंक कब खत्म होगा? चुप कर, नहीं तो तेरी लाश किसी चौराहे पर टंगी पाएगी। बाज एक होटल में पहुंचा। ज़रा कुछ खा पी लिया जाए। पता नहीं क्यों यहाँ हर चेहरा उदास और सहमा सा लगता है। बाज के ऑर्डर पर खाना आ गया। बाज ने यहाँ भी एक हज़ार रुपये टिप दी। रख ले पुत्र रख ले, लेकिन सर रंगा। तभी रंगा टैक्स वाले होटल में घुसे। आ गए रंगा टैक्स वाले, आज की कमाई का आधा। होटल वाले ने आधा दे दिया। इतनी इनकम हुई जी। वेटर, मेरी भी आधी कमाई ले लो जी, मैंने एक हज़ार फालतू कमाया आज। रंगा टैक्स वाला टैक्स लेकर चला गया। तूने उनको अपनी कमाई क्यों दे दी? यहाँ का कानून है, जो सौ रुपये से अधिक कमाएगा उसे रंगा टैक्स देना होगा। रंगा टैक्स? ये कौन सा टैक्स है? आप शायद इस शहर में नए नए आए हैं इसलिए ये सब पूछ रहे हैं। इस शहर में रंगा की हुकूमत चलती है साहब। बाज कार से शहर में घूमने निकला। रंगा की हुकूमत, रंगा tax, income tax, sale tax तो सुना, ये रंगा टैक्स क्या चीज़ है? एक भीड़ भरे चौराहे पर बाज रुक गया। यहाँ भीड़ कैसी? एक औरत चीख रही थी, अरे कोई बचाओ, मेरे पति को बचा लो कोई। क्या हुआ बहन? मेरे पति को फांसी लगा रहे रंगा के लोग। फांसी? वो चौराहे पर। एक और बुढ़िया चीख रही थी, मेरा एक ही सहारा है रे, उसे बचा लो। तेरे को क्या हुआ अम्मा? मेरे बेटे ने रंगा टैक्स नहीं दिया, उसे फांसी लग रही है। चौराहे पर चार इंसानों को फांसी लगाई जा रही थी। इन चारों ने रंगा टैक्स नहीं दिया, इन्हें फांसी पर लटकाया जाएगा। यही है टैक्स चोरों की सज़ा।
कुछ करना पड़ेगा। चीफ ने तो कहा था कोई व्यर्थ का पंगा मत लेना, मगर थोड़ा पंगा तो चलेगा। बाज ने अपनी कार एक इमारत की ओट में खड़ी कर दी। अब बनता हूँ मैं बाज। बाज के गेटअप में आते ही वह इमारत की छत की ओर बढ़ा। चौराहे के सबसे करीब वाली इमारत की छत पर। सुनो, मेरी बात सुनो। सब बाज की तरफ देखने लगे। आज के बाद जामनगर का कोई इंसान रंगा टैक्स नहीं देगा। ये मेरी ललकार है, और अगर किसी रंगा के आदमी ने टैक्स लिया तो मैं उसे इसी प्रकार मार डालूंगा जैसे आज इनको मारूंगा जो चार इंसानों को फांसी चढ़ाने आए हैं। ये है मेरी ललकार, टैक्स बंद। बाज ने वहीं से छलांग लगाई और सीधे चौराहे पर। रंगा के आदमी चौकस थे। मार डालो इस हरामजादे को। चौराहे पर रंगा के एक दर्जन आदमी थे। सबने गने तान दी। कैलेम थाए थाए थाए। बाज ने अपनी कलाई का हरा बटन दबाया जिससे गोलियां वापस पलटती थी। आई आ टट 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 टट। दो ने फायर किया। गोलियां उसी रफ्तार से पलटकर उन दोनों को जा लगी। या ऊ! बाज उनसे भिड़ गया। ठाक आ धम था धम आ ऊ धम। एक की गर्दन तोड़ डाली बाज ने। कड़ाक। फिर निकला बाज चक्र। थाए। दोनों ने फायरिंग कर डाली। बाज चक्र उनके सिर काटने लगा। आ ऊ। देखते देखते आठ लाशें पड़ी थी। बाकी चार के चार को बाज ने फांसी वाले खंभे पर लटका दिया। आज जामनगर रंगा के जुल्म सितम से आज़ाद हो गया। कोई टैक्स नहीं देगा। बाज ने एक और बटन दबाया, उड़न उड़न छलांग मारी, जूम, और वापस उसी इमारत के छत पर पहुंच गया। याद रहे मेरी ललकार। इमारतों की छतों को पार करता बाज गायब हो गया और अपनी कार में पहुंचकर सेठ बन गया। नाम हमारा सेठ चितरंजन दास। बाज आगे बढ़ चला। खबर लगी रंगा को। क्या कहा, बारह आदमी मारेगा? मनहूस, ऐसी खबर लाया है ले ले तू भी मर, तेरहवां भी। सड़ाक आ! रंगा के हाथों में हंटर होते थे जिनमें करंट जारी कर सकता था। सड़ाक आ, ऊ! बिजली के हंटर का शौक लगते ही खबर देने वाला मारा गया। ऐसी मनहूस खबर देता है रंगा टैक्स बंद। जामनगर मेरा गुलाम है, हम यहाँ के हुक्मरान हैं। बहुत जल्द यहाँ हमारी करेंसी चलने वाली है। आज़ाद उमालिस्तान बना रहे हैं हम, एक आज़ाद देश के लिए लड़ रहे हैं हम। सुनो शेरा, सुनो बीरा, सुनो टपेरा, क्या जामनगर में कोई रंगा टैक्स बंद कर सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी नहीं। चौराहे पर जो भी दिखाई दे उसे गोलियों से भून डालो। रंगा का गिरोह कई जीपों पर सवार होकर चौराहे पर पहुंचा। जो भी नजर आया उसे गोलियों से भूना गया। आ, तुम सब तमाशा देखते रहे, इसकी सज़ा। जीप में खड़ा था रंगा। हमारा टैक्स रोका तो जामनगर के हर चौराहे पर लाशें बिछी होंगी। बाज जामनगर के एक पुराने रईस से मिलने पहुंचा। मुझे सेठ चितरंजन दास कहते हैं, कई मिलें चलती हैं हमारी, और मैं जीवन लाल हूँ। जी कहिए क्या खातिर करूँ? हम तुम्हारी बंद पड़ी मिलें खरीदना चाहते हैं। सुना है आप उन्हें कौड़ियों के दाम में बेचना चाहते हैं। मैं तो जी अपना सारा कारोबार ही बेचकर यहाँ से रुखसत होना चाहता हूँ। सोच लीजिए, सर्वे कर लीजिए।
मैं झूठ नहीं बोलता, यहाँ का कारोबार ठप हो चुका है। रंगा गिरोह के कारण पूरे शहर के लोग मिलकर भी क्या इस उग्रवादी गिरोह का मुकाबला नहीं कर सकते? आहिस्ता बोलो, किसी ने सुन लिया तो आफत टूट पड़ेगी। मैं यहाँ पूंजी लगाने आया हूँ, कारोबार करने। तुम देखना मैं इस बंद पड़ी मिलों को शीघ्र स्टार्ट कर दूंगा। रंगा फोर्स के लोगों ने जामनगर को अपने स्वतंत्र देश की राजधानी बनाया हुआ है। यहाँ उनकी हुकूमत चलती है। जितना वो टैक्स लगाते देना पड़ता है, इसलिए सब कारोबार बंद हो चुके हैं। अगर मेरा कारोबार चल पड़ा तो सबका चलेगा। ईश्वर करे ऐसा ही हो। मैं अपनी मिल तुम्हारे हवाले करता हूँ। चीफ ने कहा था जीवन लाल की तीनों मिलें खरीदनी है, जो कौड़ियों के भाव मिल जाएंगी, और इन्हें चालू करना है। अगले दिन चलकर इन मिलों का सर्वे तो कर लूँ। तीन मिलें शहरी आबादी से बाहर क्षेत्र में थी। बाज एक मिल के फाटक पर रुका। जब यहाँ काम चलता होगा तो अच्छी खासी रौनक रहती होगी, अब तो हर ओर वीराना है। फाटक पर एक कागज़ चिपका था। इस मिल का पचास लाख रुपया रंगा टैक्स बाकी है, भुगतान किए बिना फाटक ना खोलें, रंगा फोर्स। यहाँ तो रंगा फोर्स का नोटिस लगा है। दूसरे मिल पर भी ऐसा ही नोटिस लगा था, सत्तर लाख रंगा टैक्स। तीसरे पर, इस मिल का एक करोड़ रंगा टैक्स बाकी है। मैं इनके फाटक खोलकर अंदर का निरीक्षण करूंगा। बाज ने फाटक का लॉक खोला। यह दूसरा ताला किसका लगा है हमारी मिल पर? उसने रिवॉल्वर से फायर किया। धाए! ताला टूट कर नीचे गिरा। तभी उसकी कार के चारों पहिए बस्ट। कुछ घुड़सवार करीब आए, घेर लिया बाज को। बिना रंगा टैक्स दिए रंगा फोर्स का ताला तोड़ा तूने? साले, मैं रंगा का सिपह सालार गाजर सिंह हूँ। थाड़! साले को ले चलो। आनन फानन में बाज को बांध डाला गया। आंखों पर पट्टी बंधी थी। घुड़सवार घसीटते ले चले। जब पट्टी खुली तो मुझे कहाँ ले आए ये लोग? वह एक कैद खाना था। वेलकम, स्वागतम मित्र, स्वागतम। और मैं ले, आप लोग कौन हैं? मैं हूँ यहाँ का भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर मिस्टर मेघनाथ, और मैं साइंटिस्ट हीरामणि, और मैं लेडी डिसूजा, एक अखबार की संपादक। मगर आप लोग? हम सब यहाँ कैदी हैं। ओह, अब समझ में आया, ये सब वे लोग हैं जिनका उग्रवादियों ने अपहरण किया हुआ है, और इनका अपहरण एक प्लेन हाईजैक करके किया गया था। यकीनन चीफ की योजना अब समझ में आ गई। लेकिन चीफ को कैसे पता कि इन्हें जामनगर में रखा गया है? <clears throat> और इस अपहरण की जिम्मेदारी तो टाइगर फोर्स ने ली थी, फिर ये रंगा फोर्स? मेरी कुछ उलझनें दूर कीजिए, क्या ये टाइगर फोर्स का अड्डा है? टाइगर एक इंटरनेशनल उग्रवादी गैंग है जिसके अंडर में रंगा फोर्स जैसे कई गैंग काम कर रहे हैं। तभी बाहर से आवाज़ आई, खाना लो, खाना लो। एक जंगल में एक जंगले में खाने के पैकेट अंदर दिए गए। ये लड़का बाहर से खाना लेकर आता है और कभी कोई ताज़ा खबर भी सुना देता है। क्यों लड़के, कोई ताज़ा खबर? हम तुम्हारा नाम एक दिन अखबार में ज़रूर छापेंगे। खबर बड़ी जोरदार, जामनगर में अवतार पैदा हो गया है। किसी ने कहना नहीं, शायद एक दिन अवतार यहाँ भी यहाँ पहुँचेगा और तुम्हें आज़ाद कर देगा। अवतार? उसने चार आदमियों को फांसी लगने से बचाया और एक दर्जन रंगा के उग्रवादियों को मार डाला। खबर सुनकर लड़का वापस खबर सुनाकर लड़का वापस चला गया।
इसे हमसे सहानुभूति है, हमें खुश करने के लिए ऐसी खबरें सुना जाता है। अवतार और इस युग में। थोड़ी देर में बाज को बाहर निकाला गया। चलो, जनरल गाजर सिंह ने बुलाया है। बाज को गाजर के सामने पेश किया गया। जामनगर में कारोबार करेगा? बता, कौन है तू? कोई जासूस है? बड़े चर्चे हैं तेरी रईसी के। कोई साला सेठ हज़ार रुपये टिप नहीं देता। मैं तेरे को भी टिप दे सकता हूँ, बशर्ते मेरी कोई सेवा करूँ। साले सेवा करता हूँ अभी, बाँध ऐसे। बाज को खंभे से बाँध दिया गया। हंटर लाओ मेरा, इसकी सेवा करता हूँ। बाज पर हंटर बरसने लगे। सड़ाक! तभी गाजर का हंटर हवा में रुक गया। ए, किसने पकड़ा है मेरा हंटर? <clears throat> बाज का मित्र प्रेतबाज ने हंटर पकड़ लिया। अपने इस मित्र को मेरे अलावा तो कोई नहीं देख पाएगा। प्रेतबाज ने हंटर छीन लिया। गाजर पर बरसने लगा हंटर। सड़ाक! आ! हंटर गाजर के साथियों पर भी बरस पड़ा। आ! ऊ! तभी वातावरण में धुआँ फैल गया। कोई नया खेल शुरू होने वाला है। प्रेतबाज बाज के पास आया। लोग तुम्हें अवतार समझने लगे, इनकी भावनाओं को ध्यान में रखो, अवतार की तरह अवतरित हो जाओ। मैं तुम्हारी जगह बनकर खड़ा हो जाता हूँ, कमॉन। बाज अपने असली रूप में आ गया। प्रेत बाज से चितरंजन बनकर खड़ा हो गया। बाज ने हंटर संभाल लिया। सड़ाक! धुआँ छट चुका था। खाना देने वाला लड़का छिपकर देख रहा था। सड़ाक! अवतार! वह कैद खाने में पहुँचा। अवतार आ गया, मैंने कहा था ना वह यहाँ भी आ जाएगा। सड़ाक! उफ! बाज चक्र छोड़ा बाज ने। खच! फायर! तर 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 तर। बटन दबाते ही गोलियों की दिशा पलट गई। धाएँ धाएँ! बाज ने प्रेतबाज को खोला। दोनों कैदियों की बैरक में आए। ये लड़के, इनको रास्ता दिखा बाहर का। तुम सब आज़ाद हो जाओ। अवतार, क्या तुम बाहर नहीं आओगे? नहीं, अभी रंगा फोर्स पूरी तरह खत्म नहीं हुई। बाहर निकलने वाली सुरंग में ताड़ ताड़ उफ! बाज ने यहाँ भी लाशें बिछा दी। रट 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 आ आ। ए के फिफ्टी सिक्स का भी प्रयोग करके देखता हूँ। सब कैदी फरार हो गए। ओह, यह तो वही मिला है जिसके तहखाने में अड्डा बना है। मैं यहाँ रंगा का इंतज़ार करूँगा। गाजर जिंदा था, रंगा को सूचना दे रहा था। बॉस, यहाँ पर अटैक हो गया है। नंबर टू सेंटर में शिफ्ट करो। जितने भी लोग बचे हैं दूसरी सुरंग के रास्ते नंबर टू सेंटर में चलो और इसे बम ब्लास्ट से उड़ा दो। पीछा करता बाज सुरंग द्वारा दूसरे सेंटर में जा पहुँचा। इन्होंने तो बड़ा लंबा चौड़ा जाल बिछा फैलाया हुआ है। पहला अड्डा बमों से उड़ा दिया गया। धड़ाम! सुरंग ने सुरंग में बाज ने जंग छेड़ दी। खच आ! बाज चक्र चल पड़ा। बदमाश उग्रवादी सेंटर टू की तरफ भागे। रंगा वहां मौजूद था। नमक हरामो, दौड़ते कांपते भागते आ रहे हो क्या तुम्हारे पीछे भूत लग गया है? वह इधर ही आ रहा है। कौन आ रहा है? अवतार। मेरे पास 440 वोल्ट का हंटर है। तभी बाज चक्र छूटा। या खच खच। रंगा के दोनों हाथ कट गए। मेरे हाथ, मेरा हंटर। इन हंटरों से तू लोगों को सज़ा देता था, मौत की सज़ा। बिजली के हंटर। इन हंटरों की मूठ में शक्तिशाली बैटरी चार्ज रहती है। देख कैसी होती है इनकी मार। टच। तेरी फोर्स खत्म, तेरा टैक्स भी खत्म। अब ये मिले चलेंगी, कारोबार चलेगा। न तेरा देश है, न तेरी हुकूमत, न तेरी राजधानी। ठचाक आ! बाकी सबने बाज के सामने हथियार डाल दिए। ये जीवन लाल की दूसरी मिल कि जो सें जो दूसरा सेंटर था, सब बाहर निकले। अवतार ने जामनगर उग्रवादियों से आज़ाद किया। आज़ाद, आज के बाद कोई रंगा टैक्स नहीं वसूला जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बाज सीरीज़ की अगली कॉमिक्स बाज और टाइगर में। तब तक के लिए धन्यवाद।